हाय फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपका अपना चैनल Exam Format पर। दोस्तों, आज से Exam Format पर झारखंड स्पेशल सीरीज स्टार्ट की जा रही है, जो कि 50 दिनों का होगा। ये सीरीज में लगभग आपका विथ इंक्लूडिंग जमीन कानून और जो विस्थापन जो नीति बनाया गया झारखंड सरकार की ओर से, साथ ही करंट अफेयर्स टोटल इंक्लूड करके आपका लगभग 50 से 55 दिन में ये सीरीज को कंप्लीट कराया जाएगा, जिसमें आपका jpsc को जो बेहद अनकरीब जिसका वैकेंसीज आने वाली है, साथ ही दरोगा वैकेंसीज, उसको ध्यान में रखते हुए कंप्लीट करा दी जाएगी लगभग 50 से 55 दिनों में। आपका जो jpsc जो आने वाला है उसमें लगभग 200 प्रश्न में 110 प्रश्न आपका सिर्फ और सिर्फ झारखंड सेक्शन से रहता है, इसलिए आपका ये 50 से 55 दिनों का जो हम लोग का जो एक दौर रहेगा बेहद इम्पोर्टेंट रहेगा। इसलिए आप जितना भी स्टूडेंट हैं Exam Format के साथ बने रहें। और आज हम लोग पहला जो चैप्टर देखेंगे उसमें झारखंड अलग राज्य के लिए आंदोलन, जो आंदोलन चलाया गया था झारखंड के लिए, वहाँ से स्टार्ट करेंगे और जड़ से लेके आपका कंप्लीट कोर्स तक ये आपका सीरीज चलते रहेगा। ठीक है दोस्त, चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न हम लोग देखते हैं, जो कि बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक झारखंड अलग राज्य के आंदोलन से संबंधित है। तो पहला प्रश्न क्या है? पहला प्रश्न है, झारखंड आंदोलन का जन्मदाता है कौन है? जन्मदाता, ये बेहद इंपॉर्टेंट प्रश्न है। स्टार्टिंग से हम लोग देख रहे हैं, आप सभी के दोस्तों का आइडिया होगा। आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन देख सकते हैं, आपको चार, चार ऑप्शन है, ठेबले उरांव, जे बार्थेलमन, बंदी उरांव और सूरज मंडल। उम्मीद करते हैं आप लोग को इसका आंसर परफेक्ट पता होगा। बिल्कुल एकदम सही जवाब दिए हैं, जे बार्थेलमन इसका परफेक्ट आंसर है दोस्त। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग, प्रश्न संख्या 2, आंदोलन का मुख्य कारण क्या था? प्रश्न ऐसा ही पूछ सकता है कि आंदोलन का मुख्य कारण क्या था। आपके पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन क्या क्या है? आदिवासियों की राज आदिवासियों की राजनीतिक इच्छा शक्ति जिसकी वजह से आंदोलन हुआ, या आदिवासियों की सांस्कृतिक पहचान हेतु, आदिवासियों की जमीन और एक पहचान हेतु, या इनमें से कोई नहीं। इसका परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही जवाब दिए हैं, आदिवासियों की जमीन और एक पहचान हेतु ये एक आंदोलन छेड़ा गया था। नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखते हैं दोस्त, प्रश्न संख्या 3, जे बार्थेलमन ने किस पार्टी के गठन किया था? अच्छा प्रश्न है, ये आपका बेसिक प्रश्न है दोस्त। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। अभी टोटल पानी की तरह करा दिया जाएगा पूरा झारखंड। और jpsc तो गारंटी है कि jpsc में 110 में आप लोग 90 प्रश्न कहीं नहीं छोड़िएगा, इतना शानदार jpsc को भी नज़र में रख के इसको बनाया जाएगा। ठीक है, तो आज पहला क्लास है, बिंदास होकर आप लोग देखते देखते रहिए। ठीक है, तो इसका क्या है, कौन सा पार्टी का आपके पास ऑप्शन क्या है? चार ऑप्शन है, Christian Christian student organisation, Chota Nagpur Unnati Samaj, ईसाई छात्र संगठन और इनमें से कोई नहीं। तो जे बार्थलमन जो कि हजारीबाग से रिलेटेड है, जो ढाका में आंदोलन का नींव रखा गया था, इसका परफेक्ट आंसर कौन सा पार्टी गठन किया था? तो क्रिश्चियन स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए, छोटा नागपुर उन्नति समाज के बारे में अभी हम लोग आगे में देखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्त, झा झारखंड में छोटा नागपुर उन्नति समाज की स्थापना काल है। बहुत बेहद इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये प्रश्न, अक्सर ऐसा प्रश्न पूछा जाता है। छोटा नागपुर उन्नति समाज ये सब ना झारखंड का जो जड़ है ना वो सबसे रिलेटेड ये सब है। इसका ऑप्शन क्या है आपके पास? चार ऑप्शन, उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में, उन्नीस सौ पच्चीस में, उन्नीस सौ बीस में और उन्नीस सौ तेरह में। तो झारखंड में छोटा नागपुर उन्नति समाज की स्थापना काल क्या है? बिल्कुल सही जवाब दिए हैं एकदम उन्नीस सौ पंद्रह में, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, ईसाई छात्र संगठन को उन्नति समाज का रूप देने वाला बिशप कौन था? सबसे पहले ईसाई छात्र संगठन था, ठीक है, वो ईसाई छात्र संगठन जो क्रिश्चियन स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन था ना जी, अभी हम लोग देखें ना जिसको जे बार्थलमन ने स्थापना किया था, वही ना उन्नति समाज में चेंज हो जाता है। वो सब जड़ है समझिए, वो सब जो पार्टी बना था ना जड़ है झारखंड स्थापना का, ठीक है। आगे जाके ना जे एम एम सब का स्थापना हुआ है। तो कौन इसको, कौन सा बिशप इसका आपका उन्नति समाज का रूप दिया था? चार ऑप्शन है आपके पास, bishop Rocky, bishop Strong, bishop Kennedy और इनमें से कोई नहीं, ठीक है। ऑप्शन क्या है? परफेक्ट आंसर बिशप कैनेडी जो था वो आपका ईसाई छात्र संगठन जो था क्रिश्चियन स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन, उसको उन्नति समाज का रूप दिया था, जिसका उन्नीस सौ पंद्रह में स्थापना हुआ। नेक्स्ट प्रश्न आपका है, प्रश्न संख्या छः आपके सामने है, छोटा नागपुर समाज के नेतृत्वकर्ता कौन थे? छोटा नागपुर समाज के नेतृत्वकर्ता कौन था? इसका कौन हैंडल करता था, कौन मुख्य रूप से जो नेतृत्व करता था? चार ऑप्शन आपके पास है, जुएल लकड़ा पोल दयाल, बंदीराम ठेबले उरांव, या चारों इनमें से कोई नहीं। तो छोटा नागपुर यहाँ पे उन्नति छूट गया है प्रश्न में, छोटा नागपुर उन्नति समाज है, इसको हैंडल कौन किया था, इन लोगों को कौन चलाया था? तो चारों ऑप्शन क्या परफेक्ट आंसर हो जाएगा? चारों था इसका, जुएल लकड़ा, पोल दयाल, बंदीराम और ठेबले उरांव। और ध्यान दीजिएगा ठेबले उरांव जो है ना उसको सबसे पहले झारखंड रत्न दिया गया है, ठीक है, सॉरी पद्मश्री, झारखंड का पहला आदमी है जिसको पद्मश्री मिला है ठेबले उरांव को। नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखते हैं, आदिवासी समाज के सामाजिक एवं आर्थिक हितों की रक्षा की किस संगठन का मुख्य लक्ष्य था? कौन सा संगठन का मुख्य उद्देश्य था आदिवासियों का सामाजिक एवं आर्थिक हितों की रक्षा करना? चार ऑप्शन आपके पास है, छोटा नागपुर उन्नति समाज, ईसाई छात्र संगठन, क्रिश्चियन स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन और इनमें से कोई नहीं। इसको आप प्रश्न के हिसाब से, ऑप्शन के हिसाब से सही मान सकते हैं। ईसाई छात्र संगठन और क्रिश्चियन स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन का परफेक्ट मकसद ये चीज़ तो नहीं हो सकता है कि आदिवासियों का ही, उसका कहीं ना कहीं हित ईसाई के ओर ही झुका रहेगा। छोटा नागपुर उन्नति समाज जो था वो आपका सामाजिक और आर्थिक हितों की रक्षा ईसाई लोग का करने को लेकर बनाया गया था। उन्नीस सौ पंद्रह में इसका स्थापना हुआ। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्त हम लोग, किस साल में, मतलब कौन सा साल में उन्नति समाज ने साइमन कमीशन को अलग झारखंड के लिए मांग पत्र सौंपा? मांग पत्र मतलब एक ज्ञापन, एक कुछ लिख के दिया जाता है, उसको मांग पत्र कहा जाता है, ठीक है। तो साइमन कमीशन को सौंपा गया था 1928 में आया था ना साइमन कमीशन जी, है, जिसमें साइमन गो बैक का नारा लगाया गया था, तो उसी में मांग पत्र सौंपा गया था। तो स-, आ, किसका ये कौन सा ईयर में ये सौंपा गया था, ठीक है। तो चार ऑप्शन आपके पास, 1928, 1930, 1940। आपको समझ में आया, आ गया होगा कि साइमन कमीशन कब आया था, और वही चलना उसको गो बैक के नारा लगा के उसको, अ, विरोध, जबरदस्त विरोध प्रदर्शन किया गया था। तो ये कब हो सकता है, 1928 में आया था, तो 1928 में ही इस ये मांग पत्र सौंपा गया था। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, छोटा नागपुर में अलग राज्य की मांग सर्वप्रथम किसने किया? ध्यान दे रहे हैं ना, छोटा नागपुर में अलग राज्य की मांग सर्वप्रथम किसने किया? चार ऑप्शन आपके पास है, झारखंड पार्टी जिसको झापा भी बोला जाता है, आजसू, भारतीय जनता पार्टी या छोटा नागपुर उन्नति समाज। कौन? परफेक्ट आंसर छोटा नागपुर उन्नति समाज द्वारा किया गया था, सबसे पहले मांग किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या 10 देखते हैं हम लोग। छोटा नागपुर में अलग झारखंड राज्य की मांग सर्वप्रथम किसने की? तो वही ऑप्शन है, यहाँ पे क्वेश्चन रिपीटेड हो गया दोस्त, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखते हैं, किस नेता ने साइमन कमीशन के सामने प्रशासी इकाई का प्रस्ताव रखा गया? प्रशासी इकाई का प्रस्ताव रखा गया कि एक क्षेत्र बनाया जिसमें प्रशासन कर, अ, प्रशासन किया जा सके। तो किस नेता ने साइमन कमीशन के सामने ये बात रखा था प्रशासनिक इकाई बनाने का? चार ऑप्शन है, जुएल लकड़ा, बिशप वान ह्यूक, क और ख दोनों या कोई नहीं। बिल्कुल सही जवाब, दोनों ये बात रखा था, ठीक है। बेहद इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्त, ये सब jpsc का निचोड़ पूछेगा ना तो jpsc सब के भी बहुत जल्द अनकरीब jpsc आने वाला है, ठीक है। और इस बार तो बहुत सारे स्टूडेंट को क्या है कि jpsc में, jpsc मेंस की तैयारी, बहुत सारे क्या है दोस्त कि jpsc मेंस देने से बहुत कोई डरते हैं, तो आप लोग डरिएगा नहीं, Exam Format आपका तैयारी करा सकता है सारा चीज़ का, इसलिए। और दूसरी बात है कि एक योजना लॉन्च की जा रही है अभी झारखंड सरकार की ओर से कि आप लोग पीटी अगर पास करते हैं तो आप लोगों को लगभग फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ मेंस की तैयारी के लिए दिया जाएगा। कम से कम पीटी पास करने के लिए भी आप लोग मेहनत करिएगा, ठीक है। तो इसलिए ये सब प्रश्न बेहद इंपॉर्टेंट हो जाता है और आपका सीजीएल के लिए बेहद इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसका परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जुएल लकड़ा और बिशप वान ह्यूक। नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखते हैं, झारखंड पृथक राज्य हेतु सुनियोजित तरीके से आंदोलन प्रारंभ कब किया गया? मतलब एक तरीके के रूप में अंदाजी आंदोलन पहले स्टार्ट था ना, ये ऐसे करना वैसा करना, यहाँ पे आंदोलन कर दिया, यहाँ पे पार्टी बना दिया, ना एक सुनियोजित तरीका से एक रणनीति बना के साथ। तो ये कब से स्टार्ट हुआ है? आपके पास चार ऑप्शन है, अट्ठाईस, उन्नीस सौ तेरह, उन्नीस सौ पंद्रह, उन्नीस सौ चौबीस। तो कब से? तो उन्नीस सौ अट्ठाईस जब ज्ञापन सौंपा गया था ना उन्नति समाज के द्वारा, उसके बाद से एक सिलसिलेवार, एक सुनियोजित तरीके से आंदोलन स्टार्ट किया गया। नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखते हैं, प्रथम कार्यवाही का स्वरूप क्या था? झारखंड आंदोलन में जो प्रथम कार्यवाही किया गया उसका स्वरूप क्या था? चार ऑप्शन हमके पास, तोड़फोड़ करना, आंदोलन किया था, ज्ञापन किया या भूख हड़ताल के द्वारा ये झारखंड आंदोलन का रणनीति स्टार्ट किया। तो आपके पास क्या ऑप्शन है चार ऑप्शन में? तो यहाँ पे ज्ञापन सौंपा गया था उन्नीस सौ अट्ठाईस में किसको? तो साइमन कमीशन को। उसके बाद से ही सारा चीज़ विरोध प्रदर्शन, तोड़फोड़, हो हल्ला स्टार्ट किया गया। पहले ज्ञापन सौंपा गया था। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग, प्रश्न संख्या चौदह, किसान सभा का गठन किस साल हुआ? अच्छा प्रश्न है, बहुत बार ये सब प्रश्न पूछा जाता है और एग्जाम में यही सब प्रश्न देखने को मिलेगा। तो किसान सभा का गठन किस साल हुआ? आपके पास चार ऑप्शन ये रहे, उन्नीस सौ इकतीस, उन्नीस सौ बत्तीस, उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ पैंतालीस। इसका परफेक्ट आंसर क्या है दोस्त? तो परफेक्ट आंसर इसका है उन्नीस सौ इकतीस। ठीक है, उन्नीस सौ इकतीस में किसान सभा का गठन किया गया। नेक्स्ट प्रश्न, किसान सभा के प्रमुख नेता का नाम है। किसान सभा के प्रमुख नेता का क्या नाम है? चार ऑप्शन हमके पास रहे। किसान सभा के प्रमुख नेता का क्या नाम है? ठेबले उरांव, जयपाल सिंह, हेमंत सोरेन, जी एल उरांव। तो किसान सभा का प्रमुख नेता कौन था? तो यहाँ पे ठेबले उरांव जो थे वो किसान सभा के प्रमुख ये थे, ठीक है, प्रमुख हेड नेतृत्व करता थे। नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखते हैं, किसान सभा का सचिव कौन थे? अब प्रश्न आया कि किसान सभा का तो मेन नेतृत्वकर्ता कप्तान था ठेबले उरांव, लेकिन उसका सचिव कौन था? चार ऑप्शन है आपके पास, पॉल दयाल, ठेबले उरांव, जयपाल सिंह, कोई नहीं। तो कौन है इसका? तो पॉल दयाल, ठीक है, पॉल दयाल। नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखते हैं, प्रश्न संख्या सेवनटीन, छोटा नागपुर कैथोलिक सभा का अध्यक्ष थे। छोटा नागपुर का यहाँ पे एक्स्ट्रा हो गया है, कैथोलिक सभा के अध्यक्ष थे कौन थे? चार ऑप्शन हमके पास ये रहा, बेनिफस लकड़ा, बंदी राम, पॉल दयाल और सूरज मंडल। ठीक है, यहाँ पे इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्त? बिल्कुल सही जवाब दिए हैं, बोनिफस लकड़ा जो थे वो छोटा नागपुर कैथोलिक सभा के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न संख्या अठारह, कैथिल कैथोलिकों के हितों की रक्षा के लिए, कहने का मतलब कैथोलिक मतलब कि ईसाई, ठीक है, तो कैथोलिकों के हितों की रक्षा के लिए आर्च बिशप सेवरिन ने छोटा नागपुर कैथोलिक सभा गठन किस साल किया? अब यहाँ पे छोटा नागपुर कैथोलिक सभा का स्थापना कौन किया? तो बिशप सेवरिन। यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं बिशप सेवरिन, यही किए हैं ना जी, बिशप सेवरिन ने किए हैं। तो अब इसमें आगे देखते हैं हम लोग कब किया गया था, उन्नीस सौ इकतीस बत्तीस, उन्नीस सौ बत्तीस तैंतीस, उन्नीस सौ तीस इकतीस या कोई नहीं। किसका? छोटा नागपुर कैथोलिक सभा का गठन कब हुआ, कौन किया? बिशप सेवरिन किया। तो आपका परफेक्ट आंसर क्या है? उन्नीस सौ बत्तीस तैंतीस में इसका स्थापना हुआ है छोटा नागपुर कैथोलिक सभा का। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, छोटा नागपुर कैथोलिक सभा का प्रथम सचिव कौन थे? अब छोटा नागपुर कैथोलिक सभा के प्रथम सचिव कौन थे? चार ऑप्शन है आपके पास, इग्नेस बेक, ठेबले उरांव, थियोसिफल लकड़ा या पॉल दयाल। बहुत अच्छा प्रश्न है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? इग्नेस बेक है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या ट्वेंटी, फटाफट। झारखंड में आदिवासियों की समस्याओं के निराकरण के लिए बनी संस्था का क्या नाम था? आदिवासियों का समस्या के लिए बनी संस्था क्या नाम था? चार ऑप्शन है, आदिवासी महासभा, आदिवासी परिषद, जे एम एम या झारखंड महासभा। तो प्रश्न के हिसाब से हम लोग देखेंगे तो वादा तो हर कोई आदिवासी का करता है, लेकिन कोई करता नहीं है उस उन लोगों का काम, ध्यान दे। हाँ, तो आदिवासियों की जितना दयनीय स्थिति है दोस्त, अभी इतना सरकारें आई गई लेकिन उन लोग का दयनीय स्थिति में कोई सुधार नहीं हो पाया है। इसका परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो आदिवासी महासभा, ठीक है, आदिवासी महासभा, जिसके एक बार अध्यक्ष रह चुके हैं जयपाल सिंह मुंडा, ठीक है, सेकेंड अध्यक्ष थे। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, आदिवासी महासभा का गठन किस साल हुआ? बिल्कुल यही सब प्रश्न पूछेगा। कब हुआ? तो ऑप्शन ये रहा आपके पास 1945, 1938, 1939, 1942। तो आदिवासी महासभा का गठन किस साल हुआ था? तो बिल्कुल 1938 में हुआ था आदिवासी महासभा का गठन। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग, आदिवासी सभा के गठन के समय कौन सी पार्टी में शामिल नहीं हुई थी? जब आदिवासी जो सभा था उसको चार पांच पार्टी के मिला के बना गया गया था, ठीक है। आदिवासी सभा का गठन किया गया था पुराना पार्टी को ही मॉडिफाई करके। तो इनमें से ऑप्शन में जो दिया हुआ है उनमें से कौन सा पार्टी शामिल नहीं हुआ था? किसान सभा, झारखंड पार्टी, छोटा नागपुर उन्नति समाज या इनमें से कोई नहीं। तो कौन होगा? तो झारखंड पार्टी, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग, उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में आदिवासी महासभा के द्वितीय अधिवेशन के अध्यक्ष थे। उन्नीस सौ उनचालीस में कब? तो उन्नीस सौ द्वितीय अधिवेशन कब हुआ था? उन्नीस सौ उनचालीस में। इसका कौन थे अध्यक्ष? पॉल दयाल, जयपाल सिंह, जोसेफ टोपनो या विजय हांसदा। कौन थे? बिल्कुल सही जवाब, बहुत आसान प्रश्न है, जयपाल सिंह, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग, आदिवासी महासभा के प्रथम अध्यक्ष, दूसरा अध्यक्ष उन्नीस सौ उनचालीस में कौन बने? तो जयपाल सिंह। लेकिन पहला अध्यक्ष कौन बने? तो चार ऑप्शन है, थियोडोर सुरीन, पॉल दयाल, जयपाल सिंह या सूरज मंडल। बिल्कुल आसान प्रश्न है, थियोडोर सुरीन। नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखते हैं दोस्त, जयपाल सिंह को किस साल आदिवासी महासभा का अध्यक्ष चुना गया? किस साल? अभी हम लोग देखे थे उन्नीस सौ उनचालीस में अधिवेशन था, तो इसका क्या हो जाएगा उन्नीस सौ उनचालीस, बिल्कुल ठीक है। उम्मीद करते हैं आप लोगों को प्रश्न अच्छे लग रहे होंगे, ठीक है। कमेंट करना नहीं भूलिएगा दोस्त, वीडियो अच्छा लगा तो, और आप लोग अगर बोलिएगा तो लाइव आके ये टेस्ट कराया जाएगा, ठीक है। और एक एक टॉपिक आज स्टार्ट किया गया है आंदोलन से, इसके बाद नेक्स्ट जो टॉपिक आएगा ना झारखंड का भूगोल, झारखंड का ज्योग्राफी स्टार्ट किया जाएगा, ठीक है। हर एक सेक्शन को कवर किया जाएगा उसमें। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखते हैं, सर्वप्रथम वृहद झारखंड की मांग किसने की? वृहद मतलब कि बड़ा, पूरा दो तीन राज्य को काट पीट के बना को बोला जाता है वृहद। झारखंड में तो सर्वप्रथम किसने वृहद झारखंड की मांग की थी? चार ऑप्शन है, जयपाल सिंह, ठेबले उरांव, पोल दयाल, शिबू सोरेन। तो बिल्कुल सही जवाब है जयपाल सिंह। <clears throat> ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्त, पृथक झारखंड की मांग सर्वप्रथम कब हुआ? सबसे पहले तो जयपाल सिंह मांग किया, लेकिन कब किया गया? चार ऑप्शन है, उन्नीस सौ उनचालीस, उन्नीस सौ अड़तीस, उन्नीस सौ पच्चीस, उन्नीस सौ पचास। तो कब? तो उन्नीस सौ उनचालीस में जब ये अध्यक्ष बने थे। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न क्या है आपके पास? यूनाइटेड झारखंड ब्लॉक का गठन किसने किया था? हर एक क्वेश्चन में कवर किया गया है, बिल्कुल यही सब प्रश्न आपको दिखेंगे और ऑप्शन ऐसे मिलेंगे आपको। यूनाइटेड झारखंड ब्लॉक गठन किसने किया? तो Sudesh Mahato, Justin Richard, Jewel Lakra, Bishop Van Hugh. कौन इसका परफेक्ट आंसर हो जाएगा? तो इसका जस्टिन रिचर्ड। ठीक है, ये बाद में एक और पार्टी का गठन किए थे जिसका हम लोग आगे देखेंगे। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, यूनाइटेड झारखंड ब्लॉक का गठन किस साल हुआ? अब इसका गठन तो रिचर्ड कर दिया, लेकिन कब हुआ था गठन, इसको भी याद करना है। तो उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस में। तो कब किया गया था? तो उन्नीस सौ पचास में किया गया था यूनाइटेड झारखंड ब्लॉक का गठन, रिचर्ड के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, सरायकेला और खरसावां को उड़ीसा में मिलाए जाने के कारण खरसावां गोलीकांड की घटना कब हुई? ये प्रश्न पूछा जा चुका है। ठीक है, और इसमें डे, डेट भी पूछ देता है, इसलिए ध्यान दीजिएगा। एक जनवरी उन्नीस सौ इकतालीस, नौ जनवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस, पाँच मार्च उन्नीस सौ बयालीस, सात दिसंबर उन्नीस सौ बत्तीस। इसका परफेक्ट आंसर क्या होगा? एकदम सही जवाब, ये प्रश्न पूछा हुआ है बिल्कुल। तो एक जनवरी उन्नीस सौ इकतालीस को यह घटना हुई थी। ठीक है, खरसावां गोलीकांड। और इसमें कितना आदमी तो मरा था जिसका लेकर हम हमेशा पेपर में आएगा एक जनवरी के दिन, देखिएगा खरसावां गोलीकांड के बारे। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग, प्रश्न संख्या थर्टी, झारखंड पार्टी का स्थापना साल है, किस साल झापा झारखंड पार्टी का स्थापना किया गया? उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ बत्तीस, उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ पचास। कब? बिल्कुल आसान प्रश्न, उन्नीस सौ पचास में झारखंड पार्टी का स्थापना किया गया। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग, झारखंड पार्टी का गठन कहाँ हुआ था? अच्छा प्रश्न है, एक एक प्रश्न को कवर किया जा रहा है, ध्यान दीजिएगा। तो झारखंड पार्टी का गठन कहाँ हुआ था? जमशेदपुर, धनबाद, रांची, ढाका। तो कहाँ पे? बिल्कुल जमशेदपुर में किया गया था झारखंड पार्टी का गठन। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग, झारखंड पार्टी के संस्थापक का नाम। आगे जाके देखेंगे हम लोग के जेएमएम का भी गठन कहाँ हुआ था, उसको भी आगे जाके देखेंगे। झारखंड पार्टी का संस्थापक का नाम क्या था? चार ऑप्शन है, जयपाल सिंह, शिबू सोरेन, पॉल दयाल या सूरज सिंह बेसरा। तो कौन थे झारखंड पार्टी के संस्थापक का नाम? तो बिल्कुल जयपाल सिंह के द्वारा स्थापना किया गया उन्नीस सौ पचास में। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग, किस पार्टी ने अलग राज्य हेतु आंदोलन में गैर आदिवासियों का समर्थन लेना स्वीकार किया? पहले क्रिश्चियन और आदिवासी का ही भागीदारी था बहुत सारे ये सब विरोध प्रदर्शन सब में और पार्टी सब में। बाद में आदिवासियों को हो गया, लेकिन उसके बाद एक पार्टी जो बना वो गैर आदिवासियों का भी समर्थन लेना, मतलब कि हिंदू मुस्लिम सबको सम्मिलित करके एक मजबूत पार्टी जो कि झारखंड के मांग के लिए आवाज़ अग्रसर करे, उसका स्थापना किया गया। तो कौन पार्टी सबसे पहले ऐसा अदर गैर आदिवासियों को भी सम्मिलित करना स्वीकार किया? चार ऑप्शन है, आजसू, झारखंड पार्टी, किसान सभा, जे एम एम। जे एम एम मतलब कि झामुमो, जो अभी झारखंड के पंचायत सचिव और अदर स्टूडेंट का लाइफ बर्बाद करके रख दिया है, वही जे एम एम वही है। हाँ, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे इसका क्या हो जाएगा, झारखंड पार्टी ही गैर आदिवासियों का समर्थन लेना सबसे पहले स्वीकार किया था। झापा, जिसका स्थापना 1950 में, कब? तो 1950 में किया गया। और कौन किए थे? तो जयपाल, जयपाल मुंडा। हाँ, जयपाल मुंडा के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग, प्रथम चुनाव में किस साल झारखंड पार्टी ने भाग लिया? किस साल भाग लिया था? आपके पास ऑप्शन है 1950, बावन, उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ साठ। पचास में स्थापना हुआ था तो भाग कब लिया था? उन्नीस सौ बावन में, ठीक है, बावन में लिया था। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग दोस्त, मुर्गा किस पार्टी के चुनाव चिन्ह था? अच्छा प्रश्न है मुर्गा। तो आपके पास चार ऑप्शन था, झारखंड पार्टी, कांग्रेस, कांग्रेस का हाथ है, किसान सभा, झारखंड उन्नति समाज। तो किसका था? झारखंड पार्टी का चुनाव चिन्ह मुर्गा था। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग, छोटा नागपुर संथाल परगना जनता पार्टी संस्थापक थे। ध्यान दीजिएगा, छोटा नागपुर संथाल परगना जनता पार्टी, इसका संस्थापक कौन था? तो जयपाल सिंह, शिबू सोरेन, रामगढ़ राजा, कोई नहीं। तो कौन थे? जनता पार्टी, समझ सकते हैं जनता का कौन सोच सकता है? तो राजा ही सोच सकता है, तो रामगढ़ राजा, ठीक है, रामगढ़ राजा के द्वारा इसका स्थापना किया गया। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, झारखंड राज्य पुनर्गठन आयोग की टीम का रांची आगमन कब हुआ? झारखंड राज्य पुनर्गठन, जब इतना विरोध प्रदर्शन सब होने लगा तो एक सेंट्रल से एक सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा एक कमेटी गठित किया गया झारखंड राज्य पुनर्गठन के लिए, ठीक है, एक आयोग का गठन किया गया। वो झार उसका रांची आगमन कब हुआ था, वो रांची कब आए यहाँ का ये देखने के लिए? सात मार्च उन्नीस सौ अंठावन, पंद्रह फरवरी उन्नीस सौ छप्पन, चार जनवरी उन्नीस सौ पचपन और पाँच फरवरी उन्नीस सौ पचपन। बिल्कुल, इसका आगमन कब हुआ था? पाँच फरवरी उन्नीस सौ पचपन को हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, राज्य पुनर्गठन आयोग के समक्ष कितने जिलों के स्वरूप में झारखंड मांग की गई? जब ये राज्य पुनर्गठन आयोग आया तो वहाँ पे मांग किया गया कितना जिलों का, ये इतना जिला का हम लोग का झारखंड को दे दीजिए, कितना कितना जिला मिला के, बाईस, अठारह, बीस, सोलह। तो ध्यान दीजिएगा पहले कितना मांग किया गया था, सोलह मांग किया गया था, सोलह जिला से झारखंड बनाने के लिए बोला गया था। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग, झारखंड अलग राज्य प्रस्ताव को बिहार विधान परिषद में किसने पारित किया? अब तो ये मांग पूरा आगे बढ़ चुका है कि आप झारखंड तो लेंगे ही, चाहे जो हो जाएगा, अब झारखंड को हम लोग अलग करा के ही रहेंगे बिहार से।
तो इसका प्रस्ताव पारित किया गया विधान बिहार विधान परिषद में। तो किसने सबसे पहले ये प्रस्ताव पारित किया? पारित करने मतलब कि पास नहीं होता है, वो बात को विधानसभा में किसने रखा, किसने बढ़ाया, ठीक है, ये होता है, ठीक है। तो पोल दयाल, सीताराम जगत राम, ठेबले उरांव या कोई नहीं, तो कौन? सीताराम जगत राम के द्वारा ये पारित किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न आगे देखते हैं, बिहार विधान परिषद में झारखंड पृथक राज्य प्रस्ताव किस साल पारित हुआ? कौन साल पारित किया गया, मतलब बढ़ा दिया गया आगे? तो यह दस जनवरी उन्नीस सौ छियासठ, दस फरवरी उन्नीस सौ बासठ, दस फरवरी उन्नीस सौ इकसठ, दस जनवरी उन्नीस सौ बासठ। तो ध्यान दीजिएगा डेट वाइज ये सब प्रश्न में अक्सर डेट पूछ देता है, ठीक है। और थोड़ा मेहनत से एग्जाम Exam Format के साथ जुड़े रहे तो आपका jpsc के लिए भी तैयारी बहुत शानदार हो जाएगी। आगे एक्सप्लेनेशन के साथ कराया जाएगा। आज फर्स्ट डे है, फर्स्ट क्लास है आपका झारखंड का। ये आपका स्थापना कैसे उसका अलग किया गया, निर्माण कैसे हुआ, उसके बारे में प्रश्न बनाया गया है। अगले नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग ज्योग्राफी देखेंगे तो पूरे अच्छे से उसका एक्सप्लेनेशन के साथ देखेंगे। ये भी बहुत अच्छे प्रश्न का कलेक्शन किया गया है, ठीक है। तो कब किया गया था इसका? 10 फरवरी 1961 को बिहार विधान परिषद में झारखंड पृथक राज्य प्रस्ताव पारित किया गया था, ठीक है। इकतालीस देखते हैं प्रश्न संख्या इकतालीस, झारखंड पार्टी के विलय किस पार्टी में हुआ? झारखंड झापा, ठीक है, झापा झारखंड पार्टी, कांग्रेस, बीजेपी, राजद या किसान महासभा? कहाँ किया गया था? बिल्कुल कांग्रेस में किया गया था, ठीक है। विनोदानंद झा एक, एक सीएम थे, यहाँ पे देवघर के रहने वाले थे, उनके नेतृत्व में यह हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, कांग्रेस में झारखंड पार्टी के विलय किस साल हुआ? अब कौन साल विलय किया गया ये प्रश्न बन रहा है। विलय तो कांग्रेस में हुआ, लेकिन कब हुआ? उन्नीस सौ इकसठ, बासठ, तिरसठ, पचपन, कब? तो उन्नीस सौ तिरसठ में किया गया, ठीक है, उन्नीस सौ तिरसठ में विलय हुआ। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, झापा के विलय के समय राज्य के मुख्यमंत्री थे, कौन थे मुख्यमंत्री? कृष्णदेव, विनोदानंद झा, महामाया प्रसाद, कोई नहीं। कौन थे? तो विनोदानंद झा थे, ठीक है। और ये कहाँ के? ये देवघर के रहने वाले थे। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग, विनोदानंद की सरकार में जयपाल को कौन सा मंत्री पद मिला? अब तो ये विलय कर दिया गया तो उसके बाद तो जयपाल ही उसका हेड था ना, तो इसको तो कुछ दिया जाएगा ना, कोई पोस्ट वोस्ट, तभी तो आदमी कुछ विलय कर सकता है। जैसे अभी झाविमो, झारखंड विकास मोर्चा, भूल जा रहा है, जो बाबूलाल का पार्टी का नाम था, वो बीजेपी में विलय हुआ, तो अभी उसको बीजेपी के हेड लीडर बना दिया गया है ना। तो कुछ वैसे ही बोला जाता है तभी विलय करता है, कुछ बिना फायदा का कोई विलय थोड़े करेगा जी। तो इसलिए इसको कौन सा मंत्री पद दिया गया था? खेतीबाड़ी का, स्वास्थ्य का, आदिवासी कल्याण का या पंचायती राज और सामुदायिक विकास का? तो क्या दिया गया था? तो पंचायती राज और सामुदायिक विकास का आ, मंत्री पद दिया गया था इसको, इसको जयपाल सिंह को।
नेक्स्ट प्रश्न, अखिल भारतीय झारखंड पार्टी गठन किस साल हुआ? अखिल भारतीय झारखंड पार्टी, पहले झारखंड पार्टी था, उसका विलय विलय कर दिया गया। अब उसके बाद उसके बाद क्या पार्टी बना? अखिल भारतीय झारखंड पार्टी। इसका गठन कब हुआ? उन्नीस सौ पैंसठ, बासठ, सड़सठ, छप्पन। कब हुआ? बिल्कुल सही जवाब दिया एकदम। उसका गठन हुआ था उन्नीस सौ सड़सठ में, ठीक है। अखिल भारतीय झारखंड पार्टी का गठन उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ और झारखंड पार्टी का उन्नीस सौ पचास में हुआ था, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और उन्नीस सौ तिरसठ में उसका विलय कर दिया गया और उन्नीस सौ सड़सठ में फिर अखिल भारतीय के नाम से बनाया गया। अब कौन बनाया उसको आगे हम लोग देखेंगे। अखिल भारतीय झारखंड पार्टी के अलग पार्टी से अलग होकर बनी झारखंड पार्टी के अध्यक्ष कौन बने? तो जब अलग होकर उन्नीस सौ सड़सठ में स्थापना किया गया अखिल भारतीय झारखंड पार्टी, तो उसका अध्यक्ष कौन बना? एक सेकेंड, सॉरी, यहाँ पे क्वेश्चन हम समझाने नहीं सके। अखिल भारतीय जिसका स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ, उससे अलग होकर फिर एक झारखंड पार्टी का स्थापना हुआ था, ठीक है। पहले वाला तो मिल गया कांग्रेस में, उसके बाद झार अखिल भारतीय झारखंड पार्टी बना, उससे टूट के झारखंड पार्टी का कौन जो बना था उसका अध्यक्ष कौन बना था? तो एन आई होरो, सूरज मंडल, ललित कुजूर सभी। कौन बना था? तो उसका एन आई होरो, एन आई होरो। और इसका फिलहाल ही कुछ वर्ष पहले मृत्यु हुआ है और ये बहुत गरीब रह चुके थे, अपने मरने टाइम तक ये छप्पर का मकान में रहते थे एन आई होरो, ठीक है, एन आई होरो। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम लोग। अखिल भारतीय झारखंड पार्टी से अलग होकर बनी झारखंड पार्टी की स्थापना साल है, कब उसका स्थापना हुआ? तो अखिल भारतीय का तो उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ है, तो इसका झारखंड पार्टी का अब अखिल भारतीय से अलग होकर जो झारखंड पार्टी बना उसका स्थापना कब हुआ? तो उन्नीस सौ उनहत्तर, पैंसठ, छियासठ, सत्तर। कब हुआ? उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। उन्नीस सौ झारखंड पार्टी, झारखंड पार्टी जो बना था आपका जयपाल सिंह मुंडा का अध्यक्षता में उन्नीस सौ पचास में बना, ठीक है। उसके बाद उन्नीस सौ तिरसठ में इसका विलय कर दिया गया, उन्नीस सौ तिरसठ में विलय कर दिया गया। उसके बाद फिर क्या हुआ? उसके बाद अखिल भारतीय झारखंड पार्टी उन्नीस सौ सड़सठ में बनाया गया। इससे भी फिर अलग टूट के नया पार्टी बना झारखंड पार्टी, फिर तो उसका नाइनटीन सिक्सटी नाइन में उसका स्थापना हुआ, मतलब दो साल बाद, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग। बिरसा सेवा दल का गठन कब हुआ? अब बिरसा सेवा दल गठन कब हुआ? इसका चार ऑप्शन आपके पास है, उन्नीस सौ तिरसठ, छियासठ, सत्तर, उन्नीस सौ पैंसठ। तो कब हुआ था इसका? तो उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ बिरसा सेवा दल का गठन। ध्यान दीजिएगा, बिरसा सेवा दल उन्नीस सौ पैंसठ में, डेट बैक आ गया है, ठीक है, उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ पैंसठ आ गया, इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा। बिरसा सेवा दल का गठन कब हुआ? तो उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग, बिरसा सेवा दल के संस्थापक कौन थे? चार ऑप्शन है, ललित कुजूर, ललित उरांव, बंदी उरांव, कोई नहीं। तो कौन? तो ललित कुजूर थे बिरसा सेवा दल के संस्थापक, ठीक है। उन्नीस सौ पैंसठ में इसका स्थापना हुआ। कब हुआ था इसका स्थापना? तो उन्नीस सौ उन्नीस सौ पैंसठ में, ठीक है।
बिरसा सेवा दल का, और ललित कुजूर इसका अध्यक्ष थे, संस्थापक थे मतलब। नेक्स्ट प्रश्न, बिरसा सेवा दल ने किस साल सक्रिय आंदोलन प्रारंभ किया? बिरसा सेवा दल ने किस साल सक्रिय आंदोलन प्रारंभ किया, स्टार्ट किया? ये पार्टी बनाया तो इसका कुछ मकसद होगा ना जी। तो झारखंड आज़ादी का मकसद इसका भी था, झारखंड अलग करना। तो ये आंदोलन अपना कब स्टार्ट किया? उन्नीस सौ पैंसठ में बना। तो चार ऑप्शन है, पैंसठ, सड़सठ, अड़सठ, सत्तर। ठीक है, तो कब से स्टार्ट किया? उन्नीस सौ सड़सठ से यह आंदोलन में कूद पड़ा। ठीक, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग उन्नीस सौ इक्यावन प्रश्न, हुल झारखंड पार्टी गठन किस साल हुआ? अब हुल झारखंड पार्टी आ गया, ठीक है, तो इसका गठन कब हुआ हुल झारखंड पार्टी का? तो उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर। तो कब हुआ? आपके पास ऑप्शन है, तो परफेक्ट आंसर उन्नीस सौ अड़सठ में इसका गठन हुआ हुल झारखंड पार्टी का। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, हुल झारखंड पार्टी के संस्थापक कौन था? अब इसका संस्थापक कौन था? तो चार ऑप्शन है आपके पास, पॉल दयाल, ठेवले उरांव, जस्टिन रिचर्ड और जयपाल सिंह। ये चार है, चारों में कौन स्थापना किया था? तो इसका स्थापना आपका जस्टिन रिचर्ड, जो बताया था ना कि जस्टिन रिचर्ड एक आप, आ, आपका फॉरवर्ड ब्लॉक करके एक स्थापना किए थे। उसके बाद इधर फिर आपका हुल झारखंड पार्टी का स्थापना वही किए जस्टिन रिचर्ड किए। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम लोग, हुल झारखंड पार्टी के कार्य क्षेत्र कौन प्रमंडल में था? किस एरिया में? बहुत बड़ा पार्टी नहीं था ना जी, सभी तो बहुत छोटा छोटा है, तो तो इसका कोई एक सीमित एरिया में ही इसका मेन वर्क एरिया था। तो कौन प्रमंडल में इसका मेन कार्य क्षेत्र था? चार ऑप्शन है, संथाल परगना, उत्तरी छोटा नागपुर, पलामू और कोल्हान। ठीक है, देखिए संथाल झारखंड मान लीजिए ये झारखंड बन गया, ठीक है, इस टाइप से मान लीजिए झारखंड है, तो ये संथाल परगना हो गया, ये आपका पलामू हो गया, ये उत्तरी छोटा नागपुर हो गया, और कोल्हान एरिया ना जो सिंहभूम एरिया होता है ना उसको कोल्हान बोला जाता है। ठीक है, सिंहभूम वाला एरिया। ठीक है, तो इसका वर्क एरिया कौन सा था? तो इसका वर्क एरिया था हुल झारखंड पार्टी का, जिसको जस्टिन रिचर्ड का बनाए थे संथाल परगना एरिया में इसका, वहीं पे ये अपना आंदोलन में सक्रिय भूमिका निभाती थी। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, हुल झारखंड पार्टी की विभाजन किस साल हुआ? अब इसका विभाजन होना था, इसका विभाजन कब हुआ? इसका विभाजन हुल झारखंड पार्टी का आपके पास चार ऑप्शन है, उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर। दोस्त ये वीडियो थोड़ा लंबा हो जा रहा है और आज पहला क्लास है, ठीक है, नेक्स्ट डे से इसका नेक्स्ट जो पार्ट आएगा इसी का कंप्लीट करा दिया जाएगा। तो ये प्रश्न जो पचपनवा प्रश्न है, ये प्रश्न का आंसर आप लोग को देना है कि हुल झारखंड पार्टी का विभाजन किस साल हुआ। और कमेंट करना आप लोग नहीं भूलिएगा और बताइएगा कि आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा, और कमेंट करके हर हाल में बताइएगा दोस्त। और पचपन दिन में कम्प्लीट कोर्स आपका झारखंड में करा दी जाएगी विथ एक्सप्लेनेशन, बहुत शानदार तरीके से हर टॉपिक को कवर किया जाएगा। इसलिए आप जुड़े रहें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। ठीक है दोस्त, इसका कमेंट करना आप लोग कमेंट बॉक्स में जाके अपना हर हाल में कमेंट करिएगा।
कि होल झारखंड पार्टी का विभाजन किस साल हुआ। लास्ट आप जिसको pdf चाहिए, ये जहाँ टेलीग्राम चैनल है Exam Format का और उसका Whatsapp Grop है, दोनों में से कहीं भी आप जुड़ जाइए, आपको इसका pdf मिल जाएगी, ठीक है। और आप लोग आज से स्टार्ट किया गया है तो डेली आपको क्लास, डेली बेसिस पे आप लोग क्लासेस मिलेगी। लगभग सत्तर अस्सी प्रश्न हर, हर दिन कराया जाएगा, बहुत शानदार वे में कराया जाएगा, एक हर टॉपिक को कराया जाएगा। एक दो दिन बाद आप लोग को टॉपिक दे दिया जाएगा, आप लोग पढ़ के आएंगे और आप लोग को उसके साथ आपका रिवीजन भी चलते रहेगा, तैयारी भी होते रहेगा, ठीक है। तो कमेंट करना ना भूलिएगा, वीडियो कैसा लगा ये भी बताइएगा ताकि मोटिवेशन मिले, मोटिवेशन मिलेगी तो हम और अच्छा करने का कोशिश करेंगे आप लोग के लिए, ठीक है। तो होल झारखंड पार्टी का विभाजन किस साल हुआ, इसका कमेंट आप लोग हर हाल में करिएगा। आप लोग कमेंट का बहुत बेसब्री से इंतजार रहता है दोस्त। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मन लगा पढ़िए। जय जोहार, जय झारखंड।